Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए एक नई अपडेट। जी हाँ दोस्तों, ये अपडेट है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस अपडेट में हम आज आपको बताएंगे कि आपको सिलेक्शन कैसे मिलेगा। और ये सिलेक्शन आपको हमने किसी स्टूडेंट के अनुभव से नहीं बताया दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, हमने एक स्टाफ से बात की है और आज हम जानेंगे कि क्या से क्या आपको जो है करना होता है और क्या जो है इनकी रणनीति होती है कांस्टेबल्स की आरपीएफ में भर्ती के समय, और कैसे जो है वो बच्चों को सेलेक्ट कर रहे हैं। काफ़ी लोगों की शिकायत है पैसे लेके वगैरह, और ये चीज़ें सामने भी आ रही है उभर कर। फिलहाल हम इस चीज़ को टॉपिक को बाद में रखते हैं, पहले हम बात करेंगे आज के हमारे गंभीर मुद्दे पे कि कैसे हमें जो है सिलेक्शन पाना है, क्योंकि आज है अठारह तारीख और अभी भी इसमें बारह दिन बाकी है दोस्तों। और जिन जिन स्टूडेंट्स का भी बाकी है तो उन सब के लिए काफ़ी इंस्पिरेशन मिलेगा इस वीडियो से, क्योंकि उनको सीखने के लिए यहाँ पे बहुत कुछ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स्मार्ट न्यूज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट दोस्तों हमेशा सबसे आगे मिलती है। और जब भी कोई नया सरकारी फॉर्म आता है तो उसके नोटिफिकेशन से लेकर हम उसको फाइनल रिजल्ट तक, यानी कि पूरी की पूरी अपडेट हम जो आपको स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे प्रोवाइड कराते हैं। चाहे और कोई भी स्टडी मटेरियल भी क्यों ना हो, आप अगर हमसे नीडेड हैं, अगर आपसे को चाहिए, आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन के करके हमसे वो भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। तो दोस्तों आज जो है हमने कांस्टेबल जो है बात की। दोस्तों हम सामने आपको इसलिए नहीं ला सकते क्योंकि आपको पता है ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें रखनी पड़ती है गोपनीय, क्योंकि आप सभी को पता है एक सरकारी विभाग के कर्मचारी से हम बात कर सकते हैं, बट उनका इंटरव्यू आपको सामने नहीं दिखा सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने जो बात की है वो है हावड़ा से। जी हाँ दोस्तों, हावड़ा से हम गए थे हमारे एक स्टूडेंट्स के साथ, और वहाँ पे हमने जो देखा कि जिस प्रकार बच्चों का सिलेक्शन हो रहा है, काफ़ी लोगों की यही शिकायत आ रही थी कि सर वहाँ पे जो है लोग पहले से ही डिसाइडेड है कि इन बच्चों को सेलेक्ट किया जा रहा है और इन बच्चों को सेलेक्ट नहीं किया जाएगा। कितना भी हम अच्छे से तैयारी करें, कितनी भी अच्छी हम रोटी बना रहे हैं, कितना भी अच्छी हमारी सब्जी कटिंग हो रही है, सलाद काट रहे हैं, सब कुछ प्रॉपर टू प्रॉपर कर रहे हैं, सफाई का भी ध्यान रख रहे हैं, उसके बावजूद जो है हमें सेलेक्ट नहीं किया जा रहा है। जबकि अदर बच्चों को जो हमसे कम क्वालिफाइड हैं, जो हमसे कम बेहतर हैं, लेकिन उनको जो है सेलेक्ट कर लिया जा रहा है। तो ये सब सारी शिकायतों को मैंने सुना और काफ़ी जो है इस पर संवेद किया। इसकी वजह से दोस्तों आपको देखा होगा कि आपने पिछले चार से पाँच दिनों में हमारा कोई वीडियो आया नहीं, क्योंकि मैं जो था विजिट पे था, वहाँ पे हावड़ा गया था और वहाँ पे जो है हमने पर्सनली जो आपसे बात की वहाँ पे कांस्टेबल से, उसी वीडियो को जो है दोस्तों आज हम आपके शेयर करने वाले हैं। और हमारे दोस्तों इस चैनल पे आपको और भी इसके वीडियोस मिलेंगे, क्योंकि काफ़ी हमने वहाँ पे वीडियो शूट किया है और जो जो हमें एक्सपीरियंस मिला है वो चीज़ आज हम आपको शेयर करेंगे। सबसे पहली बात ये दोस्तों, कांस्टेबल वहाँ पे किसी के साथ जो है उन्होंने सिर्फ सब कहा कि सर हमारा किसी के साथ कोई भी संबंध नहीं रहता, रोज नए बच्चे आते हैं और आपको पता है कि चार सौ जो है बच्चे आते हैं लगभग, एक अनुमान बताया कि चार सौ बच्चे लगभग रोज आते हैं और चार सौ बच्चे को हम सभी को एक पर्सनली जो है एक जैसा ट्रीट नहीं कर पाते, क्योंकि हमें सबके साथ बात करना है, सभी के साथ जो है कोऑर्डिनेट करना है और उन्हें मदद करनी होती है। तो समटाइम्स हमारा भी कभी-कभी मूड होता है कि हमारी आवाज़ ऊपर नीचे हो जाती है, क्योंकि हमें इतने बच्चों को संभालना है और कंटिन्यू ये प्रोसेस एक महीने से चल रहा है। तो ऐसा किसी किसी बच्चे को लगता है कि हमने किसी से प्यार से बात कर ली और किसी से थोड़ा रूडली बात कर ली, लेकिन हमारा जो है किसी बच्चे को लेकर कोई भी प्रकार का जो है भेदभाव नहीं रहता। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें उन्होंने साफ-साफ कह दी कि वो किसी बच्चों के अंदर कोई भेदभाव नहीं देखते कि ये हमारे पहचान का है, ये हमारे ज़िला का है, ये हमारे सेक्टर का है या हमारे क्षेत्र का है। ऐसा जो है जो बच्चों ने काफ़ी कमेंट किए थे, हमने वही वही क्वेश्चन उनसे पूछा कि सर ऐसे ऐसे बच्चों बोल रहे हैं, क्या ऐसा यहाँ पे हो रहा है? तो उन्होंने कहा नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। दूसरी चीज़ हमने पूछी कि सर आप लोग किस बेस पे जो है बच्चों को सेलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमने काफ़ी जो है वीडियोस बना चुके हैं, काफ़ी और भी यूट्यूबर्स हैं जो अच्छे अच्छे एक्सपीरियंस वीडियो शेयर कर रहे हैं और हमारे स्टूडेंट्स ने देखा, सबसे सीखा, उसके बावजूद जो है इतनी बड़ी मात्रा में जो लोग फेल हो रहे हैं और जो है जो बच्चे जो टैलेंटेड है वाकई जिनके पास सर्टिफिकेट भी है और जो काफ़ी लंबे समय से खाना बना रहे हैं, उसके बावजूद जो है उनका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। तो उन्होंने इस चीज़ पर हमें अपनी राय दी कि सर टोटल जो है सीट है हमारे पास 798, हमें ऊपर से ऑर्डर आ चुका है कि हमारे पास टोटल सीट इतनी ही है और हमें जो है स्ट्रिक्टली जो है फॉरवर्ड करना है इसको। और जितने भी बच्चे हैं, अब चार जानते हैं आप कि चार सात सौ अट्ठानवे के लिए लगभग एक पॉइंट थर्टी वन यानी कि लगभग एक लाख इकतीस हज़ार लोगों को पास किया गया था। अब इतने बच्चों को फेल करना भी हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि सात सौ अट्ठानवे ही बच्चे हैं जिनको नौकरी मिलेगी और बाकी सबको सिर्फ निराशा हाथ मिलेगी। इसलिए कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी बच्चों को ध्यान में रखनी चाहिए कि वैकेंसी की जो सीट है वो बहुत कम है और लोगों की संख्या ज़्यादा है। तो ये हो गई हमारे कांस्टेबल से हमारी जो दो क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट वो पूछा। उसके बाद हमने पूछा जो आजकल जो बहुत ट्रेंड में चल रहा है दोस्तों, आप सभी को पता है वीडियो पे हमारे जो चैनल पे दूसरे वीडियोस आए कि एक लाख रुपए लेके घूस जो बातें चल रही हैं, तो हमने इस टॉपिक पे भी बात की। काफ़ी जो स्टूडेंट्स हैं हमारे वीडियो के चैनल के जो नीचे कमेंट करते हैं कि सर ऐसा ऐसा हो रहा है, तो हमने अपना क्वेश्चन जो है सर के सामने रखा। कांस्टेबल जी से पूछा कि सर ऐसी बात है कि यहाँ पे पैसे लिए जा रहे हैं आसनसोल या हावड़ा में बच्चों के साथ, क्यों ये नाइंसाफ़ी हो रही है? तो इस पर उन्होंने अपनी राय दी और हमें समझाया कि देखिए ये बातें अभी सामने उभर के आई नहीं है, किसी के पास भी एविडेंस नहीं है कि हमने किसी को पैसे दिए हैं हैंड टू हैंड। और कोई भी जब ये बात आती है सोशल मीडिया पे निकलती है, सबसे पहले सोशल मीडिया से जो है धीरे धीरे वायरल हो रही है, बट अभी तक इसमें कोई भी सच्चाई उनके पास नहीं है। और अगर ऐसा होता है तो आपको ज़रूर इसमें न्याय मिलेगा और जो भी वैकेंसी है उससे जो है होल्ड कर दी जाएगी जब तक उसका न्याय नहीं हो पाता।
तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो हमने अपने कांस्टेबल जी से पूछी और वहाँ से बातें की उनके बारे में, और साथ ही दोस्तों हमने उनसे कुछ पर्सनल बातें भी की, जैसे कि बच्चों के बारे में लेके कि कैसे कैसे जो है आप लोग सेलेक्ट कर, मतलब क्या रणनीति, आपका क्या रवैया होता है कि जैसे दस बच्चे खड़े हैं तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये बच्चे को हम ले सकते हैं, बाकी नौ को निकालना पड़ेगा। तो वो राय भी हमने उनसे पूछी, तो आप उन्होंने हमें अपना आंसर दिया कि सर हम बच्चों में सिर्फ ये देखते हैं, सबसे पहली चीज़ तो उनका बॉडी लैंग्वेज। जी हाँ, आपके ड्रेसिंग सेंस क्या है, आप कैसे कपड़े पहन के आ रहे हैं। जी हाँ, हमने कोई भी ड्रेसिंग सेंस नहीं रखा है, क्योंकि हम अगर आपको कहें कि आप फॉर्मल में आए तो आप सभी लोग फॉर्मल में आएंगे। हम अगर आपसे कहें कि आपको बाल कटिंग छोटे-छोटे चाहिए तो आप सभी लोग कटिंग करके आएंगे, लेकिन हमने यहाँ पे कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन में नहीं दिया है। लेकिन सिलेक्शन हमारे सब हाथ में है, क्योंकि हम ट्रेड टेस्ट ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम बच्चों में देखते हैं कि वो घर से कितना प्रैक्टिस करके आए हैं और वाकई ही वो कितना इस जॉब के लिए जो है मेहनत कर रहे हैं। जो चीज़ हमें आंखों से दिखाई देती है, सबसे पहले हम उस चीज़ पर ध्यान देते हैं कि वाकई इन बच्चों में जो देखिए इन्होंने पूरा प्रॉपर फॉलो किया है, कपड़े अच्छे तरीके से प्रेस करके पहने हैं, किस प्रकार से तैयारी से आए हैं, कितनी मेहनत से आए हैं, सब कुछ देखते हैं। ऐसे नहीं कि आप सोकर उठे हैं ऐसे ही बिना मुँह धोए वगैरह सब चल देते हैं। काफ़ी ऐसे बच्चे भी वहाँ पे आते रहते हैं। तो हम वो सब सोचते हैं कि जब आप अपनी लाइफ की इतनी अच्छी जंग लड़ने जा रहे हैं, यानी कि आप इस एग्ज़ाम के ट्रेड में फैल रहे हैं, लगभग आप जो है सिलेक्शन के करीब पहुंच चुके हैं, उसके बावजूद अगर आप अपने जॉब को लेकर इतना सीरियस नहीं है, आप अपने अपने सफाई पे ध्यान नहीं देते, तो आप जो है इस खाने बनाने के ट्रेड में आए हैं तो ये हम आपको कैसे रख सकते हैं। तो ये सब रवैये हैं जो कांस्टेबल्स जो हम आपस में चर्चा करते हैं कि देखिए इस बच्चे ने शूज़ अच्छा नहीं पहना है, या फिर इसके शूज़ में देखिए कितनी कीचड़ लगी हुई है, या फिर देखिए इसके पैंट को जो डिज़ाइन काफ़ी है, ये इतना सीरियस नहीं है, फंकी लुक में आया है, कोई बाल में कलर करके आया है वगैरह वगैरह, ये सब सारी चीज़ें हमें फोकस करनी होती है। उसके बाद ये हमारा पहला प्रेफरेंस हो गया। उसके बाद हम अपने दूसरी चीज़ पे फोकस करते हैं कि उन्होंने खाने में कितना समय लिया, किस प्रकार खाना बनाया, खाने में जो है स्वाद कितना अच्छा है, नमक की मात्रा चेक करते हैं, तेल वगैरह जो है कम डालते हैं, यानी कि उनकी जो है क्वालिटी कि आप जो उस काम के लिए आए हैं उसके लिए आप कितने निपुण हैं। तो ये सब सारी चीज़ें हम देखते हैं, परखते हैं, उसके बाद जो है बच्चों का सिलेक्शन करते हैं। तो दोस्तों इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो बहुत ही जल्द आने वाला है, क्योंकि हमने काफ़ी लंबी बातें की हैं। हम एक वीडियो में आपको नहीं पूरा बता पाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो हम अपने नेक्स्ट पार्ट में हम आपको बताएंगे आगे की रणनीति कि अब आपको क्या करके जाना है ताकि आपका जो है सिलेक्शन पक्का हो जाए। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ।